विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी की सदस्यता समिति के सदस्य रहे विनोद तिवारी से HornbillTV के राजनीतिक संपादक ऋषि भारद्वाज ने वर्तमान लोकसभा चुनावों पर की खास बातचीत। आइए देखते हैं।
सात तारीख को तीसरे चरण का मतदान होना है यूपी की दस लोकसभा सीटों पर। इससे पहले दो चरणों का मतदान हो चुका है जिसमें बहुत ज़्यादा उत्साह देखने को नहीं मिला। इससे पक्ष और विपक्ष दोनों ही बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं। पक्ष को जहां ये लग रहा है कि उनकी सीटें कम हो सकती है, उनको सरकार बनाने में थोड़ा इधर उधर देखना पड़ सकता है। वहीं विपक्ष को ये लगता है कि जो उनका बनाया हुआ माहौल था, जो सरकार के विरुद्ध पश्चिम यूपी में माहौल बना हुआ था किसानों का, बेरोजगारों का, युवाओं का, उससे उनको नुकसान हो सकता है जिस तरह से वोट परसेंटेज कम हुआ है। ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी से विनोद तिवारी मौजूद हैं, जिनसे हम बहुत से सवाल करेंगे। उनसे ये भी जानेंगे कि राजभर का जिस तरह से बयान आता है और वो कुछ भी बोल रहे हैं, तो क्या ऐसी क्या मजबूरी है जो राजभर से वो ये नहीं कह पा रहे हैं कि आप थोड़ा शांत हो जाइए या अपनी भाषा को थोड़ा संयमित रखिए। अब बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद भैया।
अब ये बताइए मुझे कि ओम प्रकाश राजभर के साथ ऐसी कौन सी मजबूरी है जो आपकी पार्टी उनको ये नहीं कह पा रही है कि भाई अब बहुत ज़्यादा बोल रहे हो, बहुत हो गया, इतना भी नहीं बोलना चाहिए।
मुझे लगता है ये उनका निजी तौर पे विचार रहता है, अब वो उनका स्वभाव होगा, ऐसा वो बोलते रहते हैं। अब इस पर भारतीय जनता पार्टी का कोई लेना देना तो है नहीं। अब वो क्या बोलते हैं वो उनका मन, उनको तो हम कंट्रोल कर नहीं सकते हैं, वो उनका विवेक है, अपने हिसाब से बोलते हैं। मेरे खिलाफ तो बोलते नहीं ना मेरी पार्टी के खिलाफ बोलते हैं। अब वो जनता को रिझाने के लिए कुछ भी बोल सकते हैं, वो उनका अपना निजी
कल कल उन्होंने सीधा सीधा प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री को बिना नाम लिए उन्होंने बहुत कुछ बोला कि मैं सबका बाप हूँ, इस तरह का। तो गठबंधन का भी तो एक धर्म होता है ना जिसमें थोड़ा सा संयम बरतना चाहिए।
नहीं, मुझे लगता है बिना नाम लिए ये तो एक कयास है, हो सकता है किसी और के बारे में बोल रहे हों। आप ये कैसे कह सकते हैं कि वो माननीय मुख्यमंत्री जी के या प्रधानमंत्री जी के बारे में बोल रहे हैं?
अच्छा, मतलब आपके गठबंधन के साथी हैं तो आप भी थोड़ा संकुचा रहे हैं कहने में।
कहने का मतलब कोई किसी के बारे में जब तक व्यक्तिगत तौर पर राजनीतिक जीवन में, सार्वजनिक जीवन में खुल के नहीं बोलता है तो हम कयासों पे थोड़ी न चलेंगे। वो तो हो सकता है कि अखिलेश जी के बारे में बोल रहे हों, पहले उनके साथ ही रहे हैं,
अच्छा, ये हाँ, वो खैर वो तो बोल रहे।
या, या उनके, या उनके लोकसभा से संबंधित विषय हो कहीं, उससे संबंधित किसी के बारे में बोल रहे हो, तो कयासों पर हम कोई चीज़ कह नहीं सकते हैं। क्या किसके बारे में बोल रहे हैं या वही जान सकते हैं, अगर उनसे पूछेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
वैसे भारतीय जनता पार्टी कितना ज़्यादा आश्वस्त है राजभर को लेकर कि उनके आने के बाद से, उनको मंत्री बना देने के बाद से कितना फ़र्क पड़ेगा?
देखिए, वो वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी की सरकार में अलायंस में है, मंत्रिमंडल में है, पहले भी मंत्रिमंडल में थे। अब वहाँ के जातीय गणित के अनुसार और उनके जात के वोट के अनुसार हम लोग पहले भी मजबूत थे और उनके आने से और थोड़ा मजबूत हुए हैं।
अच्छा, ये बताइए कि दो चरणों का जिस तरह से मतदान हुआ है उसमें वोट परसेंटेज बहुत ज़्यादा कम देखने को मिला है, लोग घर से नहीं निकल रहे हैं, गर्मी का बहाना हो रहा है, जबकि दूसरे चरण में चुनाव आयोग की तरफ से ये कहा गया था कि आप वोट डालने आइए, आपको वहाँ पर ठंडा पानी पीने को मिलेगा और आपके बैठने के लिए छाँवदार व्यवस्था होगी, उसके बाद भी लोग नहीं निकल रहे। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को क्या नुकसान हो सकता है और वो वोटरों को बाहर निकालने के लिए क्या रणनीति अपना रही है?
देखिए, हमारे यहाँ बूथ स्तर तक लोगों को जिम्मेदारी दी गई है। हर व्यक्ति को, पदाधिकारी, कार्यकर्ता सभी को एक व्यक्ति दस वोट निकालने की जिम्मेदारी दी गई है। और वैसे भी जनता बहुत जागरूक है। मुझे नहीं लगता है कि वोटिंग परसेंटेज कम होने से भारतीय जनता पार्टी के ऊपर कोई फर्क पड़ेगा। भाजपा का जो टारगेट है, हम लोग तो टारगेट अस्सी का अस्सी रखे हैं, लेकिन पचहत्तर प्लस का टारगेट है जिसमें कोई संशय नहीं है। वोटिंग मतदान धूप की वजह से भी हो सकता है थोड़ा कम हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि सीटों पर उसमें कोई फर्क पड़ेगा। ये चिंता का विषय अपोजिशन के लिए है, क्योंकि वो तो परिवार में उलझे हुए हैं। अब उनका टारगेट क्या है, वो पहले परिवार को जिताने के लिए लगेंगे, तब अपनी पार्टी को जिताने के लिए लगेंगे। तो सबसे पहले वो परिवार जिता लें, यही बड़ी बात है।
अच्छा, ये बताइए कि कांग्रेस के मैनिफेस्टो के बहाने प्रधानमंत्री और सूबे के सीएम जो हैं वो मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं, तो आपको नहीं लगता है कि अगर आप लोकतंत्र में हैं, लोकसभा का चुनाव है, तो जितना आपके लिए हिंदू या कोई और मायने रखता है उतना मुसलमान भी मायने रखता है?
नहीं, मैंने मुख्यमंत्री जी ने कहीं कि मुसलमानों का नाम लेकर के नहीं बोला है। टारगेट रखते हैं, ये कैसे आप कह सकते हैं? मुख्यमंत्री जी का कहीं एक भी वर्जन ऐसा आया हो, एक भी विचार आया हो, एक भी भाषणों में कहीं बोले हों कि वो, वो मुस्लिमों को डायरेक्ट टारगेट डायरेक्ट कर रहे हैं, ऐसा कहीं नहीं है। वो तो वो भी वो है ना कि एक आप सोच सक रहे हैं कि उधर की तरफ बोल रहे हैं, ऐसा नहीं है।
मैं
मुख्यमंत्री जी तो सबकी बात करते हैं, सबके लिए कर रहे हैं, राशन भी बढ़ रहा है, सबके लिए बढ़ रहा है, विकास हो रहा है, सबके लिए हो रहा है, अपराधियों पर कार्रवाई हो रही है, सबके लिए हो रही है, ऐसा कहीं नहीं है। मुख्यमंत्री जी ने ऐसे कोई द्वेष भावना से कभी बोला ही नहीं।
अच्छा चलिए, हम मान लेते हैं मुख्यमंत्री ने बोला, लेकिन पीएम मोदी तो लगातार बोल रहे हैं ना कि कांग्रेस आएगी तो मुसलमानों को ओबीसी, एससी, एसटी वाला जो आरक्षण है उसमें से दे देगी।
प्रधानमंत्री जी ने कहीं मुसलमानों का नाम नहीं लिया है। आप एक भी भाषण में कहीं उनकी उठा के देख लीजिए पुराने रिकॉर्ड को, या कोई भी रिकॉर्ड जिसमें उन्होंने मुस्लिमों का नाम लिया हो।
अच्छा चलिए, ये भी मान लेते हैं। अच्छा ये बताइए कि अभी तक ईवीएम का रोना रोया जाता था, जहां पर जीत जाते थे वहां ईवीएम पे सवाल नहीं होते थे, जहां हारते थे वहां ईवीएम पे सवाल हो जाता था। लेकिन अभी जिस तरह से चुनाव आयोग ने दो चरणों के मतदान के बाद में आंकड़े पेश किए हैं, उसके बाद से अब चुनाव आयोग भी निशाना पर आ गया है विपक्ष के, तो इसको आप क्या मानते हैं?
देखिए, हार का डर है विपक्ष को। हारने के बाद खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। अब उनको ये लगता है कि ईवीएम गलत है। कर्नाटक में जीते तो ईवीएम सही था, हिमाचल में जीते तो ईवीएम सही था, बंगाल में जीते तो ईवीएम सही था, और जहां हार जाते हैं वहां ईवीएम गलत होता है। ईवीएम पे कितनी बार सुप्रीम कोर्ट से लेकर के चुनाव आयोग ने सबने प्रमाणिक तौर पे दिया ना कि ईवीएम कहीं से गलत नहीं है। कोई एक भी बहुत टेक्निकल नॉलेज जिसके पास हो, फॉरेन से बुला लें किसी को अगर उनको लगता है कि बहुत उनके पास एक्सपर्ट है, सिद्ध कर दे कि ईवीएम गलत है।
नहीं विनोद भाई, बात आप बिल्कुल सही कह रहे हो, हार का डर, तो हार का डर तो भारतीय जनता पार्टी के साथ भी है, क्योंकि राम मंदिर बनाया उन्होंने, एक नैरेटिव बनाया गया, बहुत मतलब पूरे देश विदेश से हर जगह से लोग आए, हर इंडस्ट्री से लोग आए, हर क्षेत्र से लोग आए, वो चाहे सेलिब्रिटी हो या कोई भी हो, और आज भी तांता लगा हुआ है। तो ऐसे में अगर जब जो भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर का मुद्दा लेकर इतनी बड़ी राजनीति कर रही थी, इतने सालों से कर रही थी, राम मंदिर की स्थापना भी हो गई और उसके बाद भी अब उसको मतलब राजभर जैसे लोगों को जोड़ना पड़ रहा है, और जब वो टिकट देने की बात आ रही है तो वो टिकट में भी संशय बना हुआ है। कैसरगंज में आप देख लीजिए, ये भी कहा गया, मतलब सूत्रों के हवाले से कहा जा सकता है कि ये भी था कि हरियाणा का जब मतदान निपट जाएगा उसके बाद कैसरगंज सीट का फैसला होगा। तो ये ये सारी चीज़ें कैसे, मतलब आपको नहीं लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी में भी हार का डर था? अगर राम मंदिर आप बनाए हैं, कहा वो एक गाना भी बड़ा फेमस हुआ था कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, तो जब इतना सब कुछ था, इतना माहौल था, तो फिर ये सब करने की क्या ज़रूरत थी? आप सीधे अपने प्रत्याशियों को घोषित करते, आप चुनाव में आते, बात खत्म थी, जीतते और तीसरी बार सरकार बनाते, नेहरू जी का रिकॉर्ड तोड़ देते या रिकॉर्ड की बराबरी कर लेते।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए राम मंदिर कभी वोट बैंक नहीं रहा है। राम मंदिर आस्था है और हर, मुझे लगता है कि पूरी दुनिया में जो हिंदू है वो आस्था के साथ भगवान राम से जुड़ा हुआ है। और हम पहले भी रामलला दर्शन करने जाते थे और भव्य राम मंदिर के बाद भी जा रहे हैं। राम मंदिर बनने के बाद लोगों की संख्या बहुत बड़ी है, ढाई तीन लाख लोग प्रतिदिन जा रहे हैं। विशेष दिनों पर संख्या इतनी हो जाती है कि प्रशासन के लिए थोड़ी दिक्कतें होती हैं। तो ये वोट बैंक का नहीं है, ये लोगों का आस्था का विषय है। अब आप उसको जोड़ सकते हैं कि हो सकता है कि मेरे वोट बैंक के तहत जा रहे हों, ऐसा नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी जीत को लेकर के पूरी तरीके से आश्वस्त है। पूरे देश में माननीय प्रधानमंत्री जी का जो नारा है चार सौ पार, हम उसके पार जा रहे हैं, उसमें कोई संशय नहीं है। अब ये अपोजिशन का सोचना है कि वो कहाँ हैं, वो अपने बारे में सोचे, उनको हार का डर है, इसलिए वो अब अपने यहाँ टिकटों पे बहुत संशय की स्थिति रखते हैं। हमारे यहाँ संशय की स्थिति नहीं है। पहले भी भारतीय जनता पार्टी नामांकन के एक दिन पहले तक टिकटें घोषित करती थी, इस बार तो वो भी रिकॉर्ड टूटा है, बहुत पहले से घोषित कर दिया गया। कई एक आध दो सीटों पे हो सकता है कोई परिस्थिति रही हो, विचार हो रहा था, वो राष्ट्रीय नेतृत्व का विषय है, वो अपने हिसाब से निर्णय करते हैं।
अच्छा, एक चीज़ ये बताइए, राहुल गांधी ने अमेठी सीट छोड़ी, रायबरेली से आ गए वो। प्रमोद कृष्णन जो कभी कांग्रेसी हुआ करते थे, लखनऊ से पिछला लोकसभा चुनाव भी लड़े थे, उनका कहना यह है कि राहुल को रायबरेली से नहीं रावलपिंडी से चुनाव लड़ना चाहिए था। तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा नहीं लगता है कि प्रमोद कृष्णन के अंदर खाने से कुछ बात हो गई हो, क्योंकि कल्कि धाम का उनका जो आमंत्रण था वो भी प्रधानमंत्री ने स्वीकार किया और वहाँ पहुँचे भी, तो ये क्या मैसेज था ये?
देखिए, प्रमोद कृष्णन जी एक संत हैं, संतों की अपनी एक सोच होती है और वो हमेशा जो है मुझे लगता है एक सकारात्मक दिशा में सोचते हैं। कल की भगवान राम के नए अवतार के रूप में जन्म लेंगे और वो बहुत भव्य मंदिर बना है, वो प्रधानमंत्री जी को आमंत्रित किया, माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसको स्वीकार किया और उसमें आए। और रही बात राहुल गांधी की, तो राहुल गांधी मुझे लगता है डरे हुए हैं।
वो उस जगह नहीं जा पाए जहाँ उनकी विरासत थी। विरासत से वो डरे हुए हैं, अपने घर से डरे हुए हैं। अपना घर छोड़ के वो माँ के घर में गए हैं।
बच्चा जब डरता है तो घर माँ के ही पास जाता है ना, माँ के आंचल में।
माँ के घर में गए हैं, वो भी मजबूरी में गए हैं। उनकी पार्टी के लोगों ने, उनके कार्यकर्ताओं ने धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया, तब वो गए हैं। और अभी भी उनके दिमाग में डर भरा हुआ है। और आप देखिएगा वो हारने के बाद जो उनका डर है वो सिद्ध हो जाएगा।
नहीं तो इंडिया गठबंधन को आप किस तरह आंक रहे हैं? जो यूपी के परिदृश्य अगर देखा जाए तो राहुल गांधी भी मैदान में आ गए हैं, अखिलेश यादव भी मैदान में आ गए, तो ऐसे में कितनी बड़ी चुनौती है, ये मेरा आखिरी सवाल है आपसे।
देखिए, राहुल गांधी और अखिलेश जी ये सोच सोच के चुनाव लड़ रहे हैं, इनको लगता है लड़ें या ना लड़ें, हारेंगे तो क्या कहेंगे, जीतने की तो कोई आशा नहीं है। इसलिए ये मुझे लगता है घर में और परिवार में डिस्कशन करते हैं कि लड़े कि ना लड़ें, उसके बाद मन बनाते हैं कि लड़ना है।
तो बदायूं सीट को आप कितना मान रहे हैं सुरक्षित?
भारतीय जनता पार्टी जीत रही है बदायूं सीट, पहले से पिछले रिकॉर्ड को भी तोड़ेगी।
बस्ती में देखा गया है
बस्ती में तो एक तरफा जीत रहे हैं, कोई संशय नहीं है।
मिश्रा जी जो कभी गुरु हुआ करते थे हरीश द्विवेदी के, आज वो दूसरी पार्टी से सामने हैं।
देखिए, वो लोगों का अपना मत होता है, जब जिसकी मर्जी होती है कहीं भी जा सकता है, जाने के लिए आप किसी को रोक नहीं सकते, स्वतंत्र है, इसके लिए कोई किसी को बांध नहीं सकते और किसी को आने के लिए भी नहीं रोक सकते हैं। तो ये तो राजनीतिक जीवन में चलता रहता है, इस पर कोई बहुत बड़ा मुझे नहीं लगता है कि सोचने की ज़रूरत है। कोई आ सकता है, कोई जा सकता है, ये उसकी मर्जी है।
ये थे हमारे साथ विनोद तिवारी, जो भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता हैं, जिन्होंने हमारे सवालों के कुछ तो सीधे जवाब दिए और कुछ का गोलमोल जवाब देकर बात को टालने की कोशिश की। फिलहाल उनको बहुत उम्मीदें हैं और अब देखते हैं कि ये उम्मीदें मतदाता उन कितनी पूरी करते हैं। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, जल्द आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।